Hlw friends, तो आज हम class 12 chemistry के बहुत ज़्यादा ही तीन most important question देखने वाले हैं, ठीक है भाई। ज़्यादातर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। ये तीनों क्वेश्चन आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और एग्जाम में आ भी चुके हैं। तो अगर आपको भी 70 में 70 नंबर लाना है chemistry में तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो चलो बात करते हैं इन तीनों क्वेश्चन को देखते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है आपका, देखो अभिक्रिया का वेग स्थिरांक क्या है, ठीक है। अभिक्रिया का वेग स्थिरांक क्या होता है, तो चलो इसको देखते हैं। करते हैं अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की। तो देखो पहले इसको थ्योरी से पढ़ते हैं, फिर एग्जांपल से आसानी से समझेंगे फॉर्मूले से, ठीक है। तो देखो क्या होता है आपका अभिक्रिया का वेग स्थिरांक, कह रहा है आपसे स्थिर ताप पर, देखो क्या कह रहा है, नियत ताप पर या स्थिर ताप पर अभिकारक पदार्थ की इकाई सांद्रता पर होने वाले, देखो क्या कहा गया, स्थिर ताप पर अभिकारक पदार्थ की एकांक सांद्रता या इकाई सांद्रता पर होने वाले अभिक्रिया वेग को उस अभिक्रिया का वेग स्थिरांक रेट कांस्टेंट कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, रेट कांस्टेंट। तो ये बात हुई। तो देखो अब इसे हम लोग समझते हैं कैसे। तो देखो अब इस पे कह रहा है सांद्रता क्या हो, एकांक हो या इकाई हो, इकाई सांद्रता पर होने वाले अभिक्रिया वेग को, ठीक है। एकांक सांद्रता पर जो अभिक्रिया वेग होगा वो किसके बराबर होगा, वेग स्थिरांक की, ये बात आपसे कही गई, ठीक है। किसके बराबर होगा, वेग स्थिरांक के। तो देखो इसको देखते हैं, मतलब सी का मान कितना हो जाएगा, 1। तो ये बात कही गई, ठीक है। तो देखो अब देखते हैं इसको, सी इक्वल टू वन पे क्या होगा। तो देखो आपको पता है D X upon D T जो होता है किसके समानुपाती होता है, सी के। मतलब जो वेग होता है वो सांद्रता के समानुपाती होता है, ठीक है। वेग प्रोपोर्शनल होता है सांद्रता के। तो ये बात हो गई। आप देखो जब ये प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटेगा तो एक नियतांक आता है, आपको सिंपल पता है। तो D X upon D T equal to क्या हो जाएगा, के इंटू सी। डी जब प्रोपोर्शनल हटेगा तो इक्वल टू एक नियतांक आ गया के। के का है यहाँ पे रेट कांस्टेंट या कह सकते हो वेग स्थिरांक। तो देखो यहाँ D X upon D T वेग है, सी सांद्रता है और के आपका रेट कांस्टेंट या कह सकते हो वेग स्थिरांक, ठीक है। तो यहाँ पे के की क्या, कौन है आपका वेग स्थिरांक। अब अगर हम यहाँ सांद्रता सी का मान 1 कर दें तो D X upon D T किसके इक्वल हो जाएगा, देखो D X upon D T C के प्रोपोर्शनल था, अब आपका प्रोपोर्शनल हटा के सी आ गया, ठीक है। D X upon D T equal to K into C. अब अगर यहाँ पर से के का मान हम वन, वो सॉरी सी का मान अगर 1 कर दे, ठीक है, के वेग स्थिरांक अगर सी का मान 1 कर दे तो D X upon D T किसके इक्वल हो जाएगा, के के इक्वल हो जाएगा। देख सकते हो D X upon D T किसके इक्वल हो गया, के के, जहाँ D X upon D T वेग और के वेग स्थिरांक है, तो वेग किसके इक्वल हो जाता है, वेग स्थिरांक जब आप सांद्रता को एकांक रखते हो, सांद्रता एकांक होने पर वेग वेग स्थिरांक के क्या होता है, इक्वल हो जाता है। ये बात कही गई आपसे, देख सकते हो, ठीक है। तो यही कहा गया स्थिर ताप या नियत टेम्परेचर पर अभिकारक पदार्थ की एकांक सांद्रता, अभिकारक पदार्थ की कितनी सांद्रता, सी बराबर 1 पर, ठीक है, सी बराबर 1 पर होने वाले अभिक्रिया वेग को अभिक्रिया का वेग स्थिरांक कहते हैं। मतलब जो वेग हो जाता है वो वेग स्थिरांक के समान हो जाता है, कब, जब सांद्रता 1 होती है, ठीक है। जब सांद्रता का मान 1 होता है तो के जो होता है आपका D X upon D T के इक्वल हो जाता है, ठीक है। तो ये बात होती है रेट कांस्टेंट की। एकदम आसान क्वेश्चन, आप खुद से परिभाषा लिख सकते हो, ठीक है।
तो देखो ये क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट था। अब इसके बाद देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। बात थी, अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो देखो अगला क्वेश्चन क्या कहता था आपका कि एक प्रथम कोटि की, देखो अगला क्वेश्चन है हमारा क्या कि एक प्रथम कोटि की अपक्रिया का समय चार मिनट है, निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट अपक्रिया कितने समय में पूर्ण हो जाएगी, ठीक है। तो भाई बात के क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी टाइप का क्वेश्चन आपका एग्जाम में जरूर आता है ज़्यादातर, ठीक है। ज़्यादातर क्वेश्चन इस टाइप का आता है आपका, ठीक है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, एकदम आसानी से इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखो देखते हैं, पहले कह रहा प्रथम कोटि की अपक्रिया है और अर्ध आयुकाल या अर्ध समय जो है वो चार मिनट है, ये आगे लिखा हुआ है अर्ध, ठीक है, तो इसको देख लेना, अर्ध समय चार मिनट है, तो निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट अपक्रिया कितने समय में पूर्ण हो जाएगी। तो यहाँ से हम लोग लिखते हैं टी वन बाई टू का मान कितना दिया गया है, चार मिनट, मतलब टी हाफ का मान चार मिनट दिया गया है। तो के इक्वल टू क्या आ जाएगा, zero point six nine three upon T half, ठीक है। तो बस टी हाफ की वैल्यू रख देनी हमें यहाँ पे। तो जब देखो जब टी हाफ की वैल्यू रखेंगे तब क्या आएगा आपका, टी वन बाई टू का मान चार मिनट है, तो हमने यहाँ रख दिया इसका मान, तो K equal to zero point six nine three upon four. अब इसको क्या मान लेते हैं, समीकरण नंबर एक, ठीक है, इक्वेशन नंबर इसको वन मान लेते हैं, इसकी यूज क्योंकि बाद में आएगी, ठीक है। तो इसको हमने मान लिया समीकरण नंबर एक, ठीक है। आप कह रहा है निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट अपक्रिया, क्वेश्चन क्या कह रहा था, निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट अपक्रिया में समय ज्ञात करो, टी का मान ज्ञात करो, ठीक है। तो बहुत आसान है, तो देखो इसको ज्ञात करते हैं हम लोग। तो यहाँ पर से आपका क्या हो जाएगा, आपको फॉर्मूला जो होता है प्रथम कोटि अपक्रिया का वो क्या होता है, देखो उसको देखते हैं। प्रथम कोटि अपक्रिया का फॉर्मूला जो होता है वो होता है, देखो टी का आपको कितना निकालना है, निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट, तो टी निन्यानवे पॉइंट नौ percent equal to two point three zero three upon K log base में ten A upon A minus x. तो अब यहाँ पे आपको परसेंटेज की बात की गई, तो इसलिए हम ए की वैल्यू क्या मान लेंगे, हंड्रेड, क्योंकि परसेंटेज का आई गई ना, ए क्या है यहाँ पे प्रारंभिक सांद्रता, तो ए को हम मान लेंगे हंड्रेड, ठीक है। तो हमने प्रारंभिक, क्योंकि परसेंटेज में सौ से गुणा करना पड़ता है, तो वही चीज़ ए के लिए हम क्या मान लिए हंड्रेड, ए का मान कितना रख दिया हंड्रेड, और ए माइनस एक्स की मान निकाल लेंगे। तो देखो ए का मान निकालते हैं, ए का मान कितना आ जाएगा आपका हंड्रेड, ठीक है। प्रारंभिक सांद्रता जो है वो कितनी हो जाएगी हंड्रेड, ठीक है। तो देख सकते हो हमने यहाँ पे ए की वैल्यू रख दी हंड्रेड, एक्स की वैल्यू रख दी नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन, क्योंकि नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन का हमें कह रहा है ना। अब इसी प्रकार ए माइनस एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, हंड्रेड माइनस ए का मान हंड्रेड, एक्स का मान नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन, तो इसकी वैल्यू निकालेंगे तो आ जाएगी कितनी जीरो पॉइंट वन। आप देखो सॉल्व करते हैं आगे, ठीक है। तो देखो आप देखते हैं हम लोग इसको, कह रहा है आपका देखो जीरो पॉइंट वन आ गई। आप देखो T ninety nine point nine percent को देखते हैं, इसका मान निकालते हैं हम लोग। तो देखो आपका हो जाएगा कितना two point three zero three upon K log base में टेन, ठीक है। अब ए की वैल्यू कितनी है हंड्रेड है, तो ए की वैल्यू हमें सिंपल लिखनी है हंड्रेड, ठीक है। तो देखो ए की वैल्यू हंड्रेड हो गई और ए माइनस एक्स की वैल्यू जीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो ए की वैल्यू हंड्रेड अपॉन कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, क्योंकि ए की वैल्यू हंड्रेड है, ए माइनस एक्स की वैल्यू जीरो पॉइंट वन है।
तो यहाँ हम लिखते हैं hundred upon zero point one. अब ये जो एक हज़ार आपको दिख रहा है कैसे आया, यहाँ नीचे से दशमलव हटा ज़ीरो पॉइंट वन वाला और ऊपर एक जीरो बढ़ गया, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया हज़ार बटा एक, ठीक है। जब हज़ार बटा एक हो जाएगा तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, टेन की पावर थ्री। तो लॉग बेस में टेन, टेन की पावर थ्री और पूरा आपको उसी तरह उतार देना है, ठीक है। तो लॉग बेस में टेन, टेन की पावर थ्री लिख दिया, ठीक है। अब आपको एक फॉर्मूला याद रखना है लॉग बेस में टेन एम की पावर एन का, क्या होता है, N log M, N log M इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ टेन की पावर थ्री में आपका एम क्या हो जाएगा दस, एन क्या हो जाएगा तीन, तुलना कर लेना तो कितना हो जाएगा थ्री लॉग टेन, ठीक है। इस फॉर्मूले से कितना हो जाएगा थ्री लॉग टेन, ठीक है। तो इसकी वैल्यू आ गई थ्री लॉग टेन, ठीक है। तो ये बात होगी। अब यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, थ्री लॉग बेस में टेन और ऊपर भी टेन, क्योंकि एम की वैल्यू आपकी दस है, एन की वैल्यू तीन है, तो ये लिख गया, ठीक है। अब जब नीचे भी आपका दस है, ऊपर भी दस लिखा है, बेस में भी टेन है, ऊपर भी टेन है, तो इसका मान वन हो जाता है, ठीक है। जब दोनों समान हो तो यहाँ पे क्या हो जाता है वन इसका मान, ठीक है, इक्वल टू में वन हो जाएगा। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा वन, देख सकते हो थ्री इंटू वन हो गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं six point nine zero nine, three का इसमें गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा, देखो थ्री का गुणा इस पर हो जाएगा तो six point nine zero nine upon K की वैल्यू आपको रख देनी समीकरण नंबर एक से। समीकरण एक देखा था ना zero point six nine three upon four, तो बस उसी की वैल्यू रख देना आपको, सिंपल है यार, ठीक है। जब वैल्यू रखोगे और सीधा सॉल्व कर लेना है, ये जो फोर है ये आपका कहाँ चला जाएगा ऊपर, तो ऊपर इसका गुणा हो गया, देख सकते हो फोर का, फोर का गुणा ऊपर हो गया और इसे पूरा सॉल्व करोगे तो जो आपका आंसर आएगा वो आएगा चालीस मिनट, ठीक है। कितना आंसर आएगा चालीस मिनट, ठीक है। तो देख सकते हो आसान क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एकदम आसानी से हमने सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन ज़्यादातर आता है भाई, तो अच्छे से इसे देख लेना, ठीक है। ज़रूरी नहीं यही है लेकिन इस टाइप का आता है, ठीक है। अब अगला देखते हैं, देखो क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका देखते हैं इसके बाद, ठीक है। तो ये वाला पूरा हो गया सॉल्व। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रथम कोटि अपक्रिया के लिए वेग स्थिरांक तथा अर्ध आयु काल में संबंध लिख लीजिए, ठीक है। वेग स्थिरांक के तथा टी वन बाई टू में हमें संबंध बताना है कि इसमें टी वन बाई टू में, तो वेग स्थिरांक तथा आपने अभी तो पढ़ा फॉर्मूला लगाया था ना K equal to zero point six nine three two upon T half, तो वही वाला आंसर आपका सही हो जाएगा, K equal to zero point six nine three two upon T half, ठीक है। एकदम आसान क्वेश्चन था ये तो, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपका पूछा जा चुका है एग्जाम में, तो देख सकते हो के इक्वल टू आपका निकाला था उस वाले क्वेश्चन पे zero point six nine three upon four, T आपकी वैल्यू रख के फोर आ गया था, ठीक है। तो यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो फॉर्मूले आपको याद होंगे तो आप न्यूमेरिकल भी आसानी से लगा सकते हो, क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो भाई वीडियो अच्छा लगा हो यार तो प्लीज़ लाइक भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.